हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम इंस्टॉल कर सकते हैं Python 3.12.3 को, वो भी हमारे Windows 10 के पीसी या फिर लैपटॉप में। उसी के साथ साथ हम First Python Program को रन करके भी देखेंगे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारे Python को हम डाउनलोड करेंगे। उसके लिए हम जाएंगे किसी भी वेब ब्राउजर में। मैं जा रहा हूँ गूगल क्रोम में। यहाँ पे टाइप करेंगे Python और एंटर की प्रेस करेंगे हमारे कीबोर्ड के ऊपर। पहले लिंक आएगी python dot O R G, official website है Python की, इसे हमें ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे Python की वेबसाइट खुल चुकी है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जाइए डाउनलोड्स में। तो डाउनलोड्स के ऊपर जैसे हॉवर करेंगे आप, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे इसके अगेंस्ट यहाँ पे आपको डाउनलोड फॉर Windows आएगा और Python का जो कोई भी लेटेस्ट वर्जन होगा वो यहाँ पे दिखाई देगा। इस केस में Python 3.12.3 है, उसको आप डाउनलोड कीजिए, लेटेस्ट वर्जन को ही डाउनलोड कीजिए। तो यहाँ पे Python डाउनलोड हो जाएगा। तो आप यहाँ पे डाउनलोड्स में जाइए, तो यहाँ पे शो इन अ फोल्डर होगा, शो इन अ फोल्डर के ऊपर क्लिक कीजिए और इसे ड्रैग करके डेस्कटॉप के ऊपर लाइए और इसे क्लोज कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारी Python की सेटअप फाइल है। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए राइट क्लिक कीजिए और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लीजिए, यस के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो दो ऑप्शन आपको चेक करना बहुत अत्यावश्यक है, वो है या फिर आईएमपी है, use admin privileges when installing py dot exe, select कीजिए इसे। इसी के साथ ये भी बहुत आईएमपी है, add python dot exe to path, ये आपको पाथ आपके कंप्यूटर में डालेगा, वो बहुत ही ज़्यादा आईएमपी होता है, नहीं तो आपका Python चलेगा नहीं। उसके बाद हम जाएंगे कस्टमाइज installation के लिए। आप इंस्टॉल नाउ को भी जा सकते हैं, मैं जाऊंगा कस्टमाइज installation में। यहाँ पे pip और IDLE ये बहुत आईएमपी है, ये चेक होने चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट को क्लिक कीजिए, इसमें सारे चेक होने चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट को जाएंगे। यहाँ पे install Python 3.12 for all user, मैं ऑल यूजर को देना चाहता हूँ तो मैं इसे चेक करूंगा और इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे हमारा पाथ होगा, तो यहाँ पे इंस्टॉल के ऊपर आप क्लिक कीजिए। जैसे ही इंस्टॉल के लिए क्लिक करेंगे ये कुछ समय लगेगा, वन मिनट टू मिनट ले सकता है, तब तक आप जरा वेट कीजिए। जैसे कंप्लीट होगा वैसे ही मैं नेक्स्ट प्रोसेस को जाएंगे हम। तो यहाँ पे हमारा Python जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम क्लोज करेंगे। तो ये बराबर इंस्टॉल है या नहीं ये चेक करने के लिए हम जाएंगे स्टार्ट में और यहाँ पे सी एम डी टाइप करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे हमारा कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं टाइप करूँगा Python space hyphen hyphen version और एंटर की प्रेस करूंगा मेरे कीबोर्ड के ऊपर। तो देखिए यहाँ पे Python आ गया, उसके बाद 3.12.3 आएगा, जो कोई भी वर्जन इंस्टॉल होगा उसका नंबर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद मैं टाइप करूंगा py, एंटर करेंगे तो यहाँ पे हमारा Python शेल भी विजिबल हो चुका है। तो मैं यहाँ पे प्रिंट करना चाहते हो आप कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मेरा नाम टाइप कर रहा हूँ, आप कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं। एंटर की को प्रेस करेंगे तो इसने मेरा नाम यहाँ पे प्रिंट कर लिया। तो मैं इसे यहाँ से क्लोज कर लूँगा। तो यहाँ पे हम IDLE को ओपन कर लेंगे, हम जाएंगे स्टार्ट में, यहाँ पे टाइप करेंगे IDLE और IDLE के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे Python भी होगा तो यहाँ इसके ऊपर क्लिक करेंगे। IDLE क्या है, ये IDE है जो Python के प्रोग्राम को रन करती है। तो यहाँ पे मैं कुछ भी प्रिंट कर सकता हूँ, तो मैं प्रिंट करूँगा। तो प्रिंट टाइप करके मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे हेलो वर्ल्ड टाइप किया और एंटर की प्रेस किया तो हेलो वर्ल्ड यहाँ पे प्रिंट हो चुका है। तो इसे हम सेव भी कर सकते हैं। फाइल में जाएंगे, यहाँ पे हम सेव एज करेंगे। सेव एज करके आप कहाँ पे भी सेव कर सकते हैं। मैं डेस्कटॉप में सेव कर रहा हूँ तो मैं दे रहा हूँ टेस्ट, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। और यहाँ पे ये डॉट पी वाई एक्सटेंशन जो है, डॉट पी वाई एक्सटेंशन ये ऑटोमेटिकली ऐड करेगा, Python का एक्सटेंशन ये ऑटोमेटिकली ऐड करेगा। तो मैं सेव कर लेता हूँ। तो जैसे सेव कर लेता हूँ तो डेस्कटॉप के ऊपर कुछ ही क्षणों में मेरे एक फाइल आ चुकी है टेस्ट डॉट पी वाई। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना Python 3.12.3 या फिर कोई भी लेटेस्ट वर्जन या फिर कोई भी वर्जन को अपने पीसी के ऊपर, Windows के किसी भी पीसी के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं और अपना पहला प्रोग्राम भी मैंने आपको रन करके दिखाया। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।